यूक्रेन की राजधानी कीव में भारतीय दूतावास के ठीक बगल में ये स्कूल है और ये स्कूल इन दिनों भारतीय छात्रों का एक ठिकाना बना हुआ है। भारतीय दूतावास ने वो छात्र, जो वो स्टूडेंट्स जो मेडिकल की पढ़ाई के लिए यूक्रेन में थे लेकिन फंस गए, यहाँ से निकलना चाहते थे, जिनकी फ़्लाइट्स कैंसिल हो गई और उसके बाद वो परेशान हो रहे थे, उनके लिए रुकने ठहरने की व्यवस्था यहाँ की गई है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए एम्बेसडर Partha Satpathy हैं जो यूक्रेन में भारत के राजदूत हैं और इस समय उनको पूरा देश सुनना चाहता है कि भारतीय छात्रों के लिए क्या इंतजाम किए जा रहे हैं और वो कब तक सुरक्षित पहुंच पाएंगे। एम्बेसडर,
समस्या बड़ा जटिल है, कठिन भी है। आपको सुनाई दे रहा होगा, बॉम्ब्स गिर रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स गिर रहे हैं, कीव में काफ़ी लड़ाई है। इस जटिल समस्या में स्टूडेंट्स को यहाँ सुरक्षित रखना आ, हमारी जिम्मेदारी है और इसको हम निभा रहे हैं। ऑफ कोर्स ये चीज़ भी इस इसको भी देख लीजिए, स्कूल की मल्टीकल्चरलिटी को। um, ये हॉस्पिटैलिटी बड़ी महंगी है क्योंकि दिल से है, इस स्कूल वालों ने हमको दिया और बच्चों को हमने यहाँ रखा हुआ है। कोशिश जारी है इनकी एवैक्यूएशन की। कीव अभी इंटेंस फाइटिंग के बीच में है, but from the west we are making efforts to take out students. So soon we will find a way for the evacuation efforts. As I said, primary concern है सेफ्टी और ये जारी रहेगी और um, ये जिम्मेदारी है, इसको निभाएंगे।
निश्चित रूप से जितने लिमिटेड रिसोर्सेज के बावजूद भी खाने का इंतज़ाम, ठहरने का इंतज़ाम, उनकी सेफ्टी और वेलबींग का इंतज़ाम यहाँ आपने किया, इसके लिए लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से भी आपने मदद ली होगी अचानक से।
बड़ी मुश्किल परिस्थिति है क्योंकि ये एडमिनिस्ट ये जो लोग गवर्नमेंट में हैं, ये अपनी they are fighting for their survival and all government infrastructure is involved in this effort. So it's not easy to get it and we are not able to get it easily. So then petrol ही नहीं मिल रहा है, टैंक्स चल रहे हैं, डिप्लोमेटिक गाड़ी बड़ी मुश्किल से फ्लैग लगा के जा पा रहे हैं, खाना आ पा रहा है, कभी नहीं आ पा रहा है। फ्लक्स है सिचुएशन में, it's a fluctuating situation. That's why I always tell the students be strong and bear it up, because the objective is to meet it with fortitude, and I'm glad they're doing it.
War zone में हैं हम लोग इस समय में और रोमानिया की साइड से आज भी करीब करीब एक हज़ार लोगों को आपने निकाला है, वहाँ से इवैक्यूएशन की प्रोसेस शुरू हुई है। ये प्रोसेस आगे बढ़ेगी?
बिल्कुल, वेस्टर्न यूक्रेन जो है अभी आइडेंटिफाई किया गया है कि सेफ एग्जिट एरियाज हैं। चार कंट्रीज इसमें शामिल हैं इस एफर्ट में। हमारे एम्बेसीज वहाँ कर रहे हैं, Ministry of External Affairs and Government of India इसको कोऑर्डिनेट कर रही है, प्लेन्स वहाँ ऑर्गेनाइज हो रहे हैं। सो ये एफर्ट है to push out through the check points in Hungary, Romania right now, and then Poland and Slovakia later on. All this. So it's like push out those who are right at the border, bring in those people who are in the hinterland, and Aahista Aahista करके सबको निकालने का।
और जब तक, जब तक ये मिशन पूरा नहीं होता, एज ए कैप्टन आप इस शिप को अभी होल्ड कर रहे हैं।
The ship will float. It's India ship.
Definitely तो ये इंडिया शिप है और एम्बेसडर के चेहरे पे जो आत्मविश्वास है वो साफ तौर पर नजर आता है, जो उत्साह देता है, खास तौर पर हिम्मत देता है उन बच्चों को जो यहाँ पर पहुंचे हैं, मुश्किल में हैं, उनके पेरेंट्स चिंतित हैं। एम्बेसडर, जो पेरेंट्स आपको सुन रहे हैं, आप उन्हें ये भरोसा देंगे कि उनके बच्चे और तमाम भारतीय, सरकार कोई कसर नहीं छोड़ेगी उनको सुरक्षित पहुंचाने के लिए।
ऑफ कोर्स, भरोसा तो देश पे है और हम देश के लिए काम कर रहे हैं, ये ज़रूर होगा। Thank you very much.
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे भारत के एम्बेसडर Partha Satpathy, जिन्होंने इस चीज़ का आश्वासन दिया कि जो भी भारतीय यूक्रेन में फंसे हैं उन्हें सुरक्षित निकालने के लिए, वापस घर पहुंचाने के लिए जो भी संभव प्रयास होगा वो ज़रूर किया जाएगा। कैमरामैन मुकेश के साथ Pranay Upadhyay, Kyiv, ABP news.